दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे तीन तरह के काम के बारे में जो कि आप अगर किसी औरत या लड़की के सामने करते हो तो वो लड़की या औरत खुद आपको भाव देगी खुद होकर आपसे दोस्ती करेगी हाँ दोस्तों यह जो तीनों काम है इसमें से आपको तीनों करने की जरूरत नहीं है हाँ अगर आप तीनों करते हो तो सबसे बढ़िया है अगर आपसे तीनों काम नहीं होते तो इसमें से कोई भी एक काम करते हो तो लड़किया आपसे खुद आकर दोस्ती करेगी तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो जो पहला काम है वो है अपने अंदर confidence या आत्मविश्वास लाना दोस्तों ज्यादा तर और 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 लड़किया आईसे लड़कों पर मरती है जिन में आत्मविश्वास भरपूर होता है जो हिम्मती और सास ही होते है अब आप यह सुचोगे कि कैसे पता करूगे कि मेरे अंदर आत्मविश्वास है या नहीं जब आप किसी अंजान आदमी से या लड़की से बिना डरे बात कर लोगे जब आप किसी भी अजनवी से बात करते वक्त डरोगे या घबराओगे नहीं जब आप सौ लोगों के सामने बिना डरे बिना घबराए बिना आपकी जुबान लड़कड़ाए अपनी बाते बोल कर आ जाओगे तब समझ लेना कि आप में आत्मविश्वास है जब आप बिना डरे किसी भी चैलेंज को एकसेप्ट कर लोगे तब समझ लेना कि आप में आत्मविश्वास भरबूर है और जब आप में आत्मविश्वास या confidence आ जाएगा तो मैं 100% guarantee देकर कहता हूँ कि आप से लड़किया और आवरते खुद आकर दोस्ती करेगी जो दूसरा काम है वो है personality development जी हाँ दोस्तो अगर आपके personality अच्छी है तो आप किसी भी लड़की को या औरत को अपनी तरफ जल्दी से जल्दी attract कर सकते हो अभी आप यह सोचोगी कि personality का मतलब गोरा होना उचलंबा होना या फिर किसी hero के जैसे दिखना होता है मैं तो ऐसा नहीं हूँ तो मैं बताता हो कि आपकी यह सोच गलत है कोई भी लड़की लड़के का रंग या शकल नहीं देखती लड़कियों के लिए रंग या शकल माइने नहीं रखती लड़किया और और औरते लड़कों के अंदर सिर्फ उनका dressing sense, hair style उनके चलने के तरीके और बात करने के तरीके कैसा है यह देखती है लड़का stylist है या नहीं यह देखती है इसलिए आपको अपने dressing sense को अपने hair style को अपने बातचित करने के लहजे को develop करना है इसे बहतर और बहतर करते जाना है मतलब आपको अपनी personality को अपनी fitness को बहतर बनाते जाना है जिससे की हर लड़की और और आपकी personality को देखकर impress हो जाए जो तीसरी चीज है वो है पैसा हाँ दोस्तों आप मानो या ना मानो लेकिन यह सच है कि दुनिया पैसों की दिवानी है और खास करके लड़की और पैसों की दिवानी होती है जिसके पास पैसे की कमी नहीं होती किसी वो किसी भी लड़की और आपको पटा सकता है इसलिए पैसा कमाने के लिए पीछे पढ़ जाओ चाहे मानो या ना मानो लेकिन आज के जमाने में पैसा बहुत important है जिसके पास जितना पैसा होता है उसको उतनी ही respect मिलती है यानि कि किसी के पास बहुत ज़्यादा पैसा है तो उस ब्यक्ति को ब्यक्ति के पैरों के नीचे पूरी दुनिया होती है तो दोस्तो आपको अगर ऐसा लगता है कि लड़की और और आउरते आपको बहुत ज़्यादा भाव दे तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा महनत करने की जरूरत है बहुत सारा पैसा कमाने की जरूरत है और आपको इतना पैसा कमाना है कि आपके पैसा को देखकर सभी लोग जलने लगे और दोस्तो मैं आपको एक सच बात बताता हुगे चाहे आप मानो या ना मानो जब आप बहुत ज्यादा पैसा कमाओगे तो कोई औरत कोई भी लड़की आपके पीछे पड़ जाएगी इसकी गैरेंटी मैं लेता हुग आप अगर दिल से ऐसा चाहते हो कि लड़की और और अवरते आपको खुद भ झीज याद क की लूब आप की लड़ते दिल स्वैंगे चाहतीज़न श्मस्यदीन सबढ यादी मैं लादी रवरते हो कि लीए जाओ भी लीज़की चाहते हो ईश्या की लादतोरों प्यादा चाहते हो जश्यूश्चरों भीज़की आपकी लादकी यादकी ख equipmentी Chr ROM 21